महान हिमाले यानि कि ये आपका हिमाले परवत स्रिंखला का बीच वाला मिडिल वाला भाग है कि इसी भाग में विश्व का सबसे उंचा सिखर पाया जाता है विष्व में सबसे पूचा सिखर अगर कहीं भी है तो वो हिमाले परवत स्रेणी में उस हिमाले परवत स्रेणी का जो बीच वाला भाग है जिसको हम लोग महान हिमाले करते हैं उसी महान हिमाले में विश्व का सरवाधि पूचा सीखर जिसमें इसे परमुख यहाँ पर दस सीखर का नाम दिखाया गया तो बताया गया हिमाले के परमुख सीखर तो यहाँ दिखाया गया यह सीखर है वो सीखर किस देश में पाया जाता है और उसका उंचाई कितना है वो जो है आपका देश है और यह आपका नेपाल तो यहां पर बताया गिया है और यह उचा ही जो है आपका मीटर में तो सबसे पहला विश्व का सरवाधिक उँचा सीखर जो है जिसको हम लोग Mount Everest के नाम से जानते हैं ये विश्व में सरवाधिक या सबसे उँचा सीखर है ये आपका निपाल में इस्थित है और इसकी उँचाई 8,848 मीटर है याद रहेगा उसी तरीके से दूसरा आपका K2 सौट में हम लोग K2 बोलते हैं इसका नाम है Darwin Austin ये आपका भारत में स्थित है भारत का सरवाधिक उचा सिखर यही केटू है जो विश्व का सरवाधिक दूसरा उचा सिखर है यह भारत में पाया जाता है इसका उचाई 8,611 मीटर है उसी तरीके से अगला बता गया कंचन जंगा यह भारत में स्थित है और इसका उचाई 8,598 मीटर है उसी तरीके से अगला मकालू है यह मकालू नेपाल में स्थित है इसकी उचाई 8,481 मीटर है उसी तरीके से यह धौलागीरी सीखर का नाम है पर्वत स्रिंखला है इस पर्वत स्रिंखला का उचाई जो है आपका 8,112 है और यह नेपाल में स्थित है अगला है आपका नंगा परवत यह भी एक स्रिंखला ही हिमाले का तो यह आपका भारत में स्खित है इसकी उंचाई 8124 मीटर है अगला है आपका अनपुर्णा परवत स्रिंखला ये हिमाले का ही भाग है और ये आपका भारत में पाया जाता है इसकी उचाई 7,817 मीटर है अगला है कामेट ये भी भारत में इसकी थै और इसकी उचाई 7,756 मीटर है अगला है नामचा बरवा जो भारत में पाया जाता है और इसकी उचाई 7,756 मीटर है अगला लास्ट है गरुला मंधाता ये आपका नेपाल में पाया जाता है और इसकी उचाई 7,728 मीटर है तो इस तरीके से हम लोग विश्व के सबसे 10 उचे सिखर का नाम हम लोग जान लिए जो महान हिमाले में इस्थित है विश्व का सरवाधिक उचा सिखर माउंट एवरेष्ट है जो नेपाल में इस्थित है और दूसरा केटू है गाडविन आस्टिन जो भारत में है और भारत का सबसे उचा सिखर यही है आपका केटू या गाडविन आस्टिन